हेलो स्टूडेंट, स्वागत है ये हमारा General Awareness जो B.Ed entrance exam हो रहा है उसके पार्ट टू में। इसमें हम लोग 40 क्वेश्चंस आज हम लेके आए हैं। पार्ट वन हमारा थोड़ा छोटा था लेकिन उसका उतना ही पार्ट था। फिर अब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके पास लेके आना चालू किए हैं। ये जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, हम आज से लेके आना चालू किए हैं और ये हम लेके आएंगे, जितना हमसे पॉसिबल होगा उतना ही लेके लेके हम आएंगे। डेली आप एक दो वीडियो रिवीजन पर्पज़ से आप इसको देख सकते हैं, बाकी आप अपना प्रिपरेशन करते रहिए। तो हमको जितना टाइम मिलेगा हम उतना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेके आएंगे। तो पहला जो हमारा आज का क्वेश्चन है, आइए हम बिना लेट किए हुए क्वेश्चंस डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन सब लोग फैमिलियर होंगे कि राष्ट्रीय जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम है 2009 लागू कब किया गया है ना। अब ये बात देखिए यहाँ पे पूछ रहा है दोस्तों लागू कब किया गया। आप लोग जल्दी जल्दी में दो हज़ार नौ में एक चार दो हज़ार नौ लगा के आ जाते हैं और आपका गलत हो जाता है। ये दोनों ऑप्शन नौ का लगा के आ जाएंगे और गलत हो जाएगा। जब भी आपसे पूछे कि लागू कब किया गया है तो एक चार दो हज़ार दस है ना, एक अप्रैल दो हज़ार दस फर्स्ट लेक्चर में भी आज मैंने आपको बताया था। तो ये आपको याद रखना है कि लागू जो पूछे तो एक अप्रैल 2010 होगा, ठीक है। ये बार बार एग्जाम में आंसर गलत होता है तो इसको आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है आज का हमारा, कह रहा है कि प्राचीन भारत में शिक्षा ग्रहण की अवस्था क्या थी, तो ब्रह्मचर्य थी, है ना। प्राचीन भारत में शिक्षा ग्रहण की अवस्था जो थी ब्रह्मचर्य की थी। नेक्स्ट वन है, जहाँ पे क्वेश्चंस में डिस्कशन का नीड होगा वहाँ पे डिस्कशन करेंगे हम। नेक्स्ट वन है राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन। तो फर्स्ट लेक्चर में हम लोग कर रहे थे कि जो आर टी एक्ट 2009 है, जैसा कि आपको पता होगा आर टी एक्ट 2009 हम बताए थे कि राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की देन है। तो देखिए यहाँ पे नया क्वेश्चन पूछ लिया कि राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन कब हुआ था, तो आप 2005 में हुआ था। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन जो हुआ था 2005 में हुआ था। नेक्स्ट वन है दोस्तों, कह रहा है कि मुल्क राज आनंद के लेखक, तो ये कुली, ठीक है। तो Mulk Raj Anand is author of Coolie, है ना। मुल्क राज आनंद जो है किसके ऑथर है, कुली के ऑथर है। नेक्स्ट वन है गीत गोविंद के लेखक जयदेव हैं। तो जो क्वेश्चंस बताने लायक होगा डिस्कशन उस पर हम लेके आएंगे। नेक्स्ट वन है मानव अधिकार दिवस। तो जो मानव अधिकार दिवस है दोस्तों वो 10 दिसंबर को मनाया जाता है, ये आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट वन पंचतंत्र किससे लिया गया, तो विष्णु शर्मा द्वारा, है ना। पंचतंत्र लिया गया विष्णु शर्मा द्वारा। नेक्स्ट वन लिखा गया है, लिया गया है पंचतंत्र क्या विष्णु शर्मा, आपको याद रखना। अजंता के चित्रकारी में किसे चित्रित किया गया है, तो अजंता में जातक को चित्रित किया गया है, ये आपको याद रखना। अजंता और एलोरा वहाँ पे जो है, तो अजंता किसको निरूपित करता है, जातक को। नेक्स्ट वन है कबीर किसके शिष्य थे, तो रामानंद के शिष्य थे, है ना। जो डिस्कशन लाइक होगा उसमें हम डिस्कशन करेंगे। पश्चिमी चंपारण में नील आंदोलन के नेता कौन थे, तो गांधी जी थे, है ना। नील आंदोलन के नेता जो थे गांधी जी थे वहाँ पे। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है किसने अखिल भारतीय हरिजन सेवा संघ, तो देखिए इसमें बहुत लोग हरिजन सेवा संघ, अखिल भारतीय हरिजन सेवा संघ भीमराव अंबेडकर लगा के आ जाते हैं, जो कि गलत है, ये बच्चा भी लगा के आ गया है। हरिजन सेवा संघ की जो स्थापना की थी वो महात्मा गांधी ने किया था। नेक्स्ट वन है कि सर्वोदय का अर्थ क्या है, तो सर्वोदय का अर्थ जो था, सॉरी, <coughs> सर्वोदय का जो अर्थ था वो था सभी का उत्थान। सर्वोदय का अर्थ क्या है? सभी का उत्थान। ये बात आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट वन है दोस्तों कि कुल लोकसभा सीटें। हाँ देखिए यहाँ पे कुछ कुछ डिस्कशन का नीड है, हम आपको कुछ डिस्कशन कर देंगे। तो कुछ कुल लोग जो लोकसभा जो सीटें हैं आपकी बात हो तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन 543 दिया हुआ है। तो जब लोकसभा सीटों की बात होगी तो देखिए दो तीन तरह का डेटा हम आपको लिखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लिखते हैं 530 प्लस 20 प्लस दो, यानी कि पाँच सौ बावन प्रपोज्ड है, यानी कि मैक्सिमम संख्या अगर आपसे पूछे तो आपको पाँच सौ बावन बताना है, जिसमें 520 क्या होता है, राज्यों से चुन के आते हैं, 20 केंद्र शासित प्रदेशों से आ सकते हैं और दो की क्या हो जाती है, वहाँ पे दो लोगों को राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है एंग्लो इंडियन को। तो पहला यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि दो जो लोकसभा में मनोनीत होते हैं वो एंग्लो इंडियन होते हैं, है ना, नहीं कि राज्यसभा जैसा बारह होते हैं तो बारह विभिन्न क्षेत्र से होते हैं, वैसा यहाँ पे कुछ नहीं है। तो ये टोटल पाँच सौ बावन जो हुआ मैक्सिमम सीट हुआ, लेकिन अभी टोटल संख्या बल है कितना, तो अभी जो है टोटल 545 है। तो 530 जो है राज्यों से, राज्यों पे टोटल का टोटल चुनाव होता है। केंद्र शासित परसेंट से तेरह है, और ये जो मैं डाटा बता रहा हूँ जब जम्मू कश्मीर नहीं बना था वो डेटा मैं बना रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको। तो टू जो है एंग्लो इंडियन, यानी कि टोटल कितना हो गया 543 प्लस टू, तो 545। तो आंसर में कभी 545 भी मिल सकता है, 543 प्लस टू या 543। तो यहाँ पे 543 दिया हुआ था तो हम आंसर क्या लगाएंगे 543। यहाँ पे दो जो है एंग्लो इंडियन का है। इसी तरह से अगर हम लोग राज्यसभा में बात करें तो राज्यसभा में कितना है 233 प्लस बारह, बारह राष्ट्रपति विभिन्न क्षेत्रों से आने वाले लोगों को मनोनीत करते हैं तो 245। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। तो चलिए हम लोग आगे बात करते हैं। भारत में अर्थव्यवस्था कैसी है, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। नेक्स्ट वन है मध्याह्न भोजन की प्रारंभ कब हुआ था। देखिए ये आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके माइंड में अभी तक नहीं स्ट्राइक किया होगा या नहीं पढ़े होंगे कहीं, तो आप पढ़ लीजिए। मध्याह्न भोजन जो है मिड डे मील स्कीम जो है 1995 में, उन्नीस सौ पंचानवे में आया था। तो ये आपका एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। इसके बाद सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई थी, तो आज हम लेक्चर फर्स्ट में भी बात करें तो देखिए ध्यान से आप देखिएगा। सर्व शिक्षा अभियान का जो बात है ना, 2000 से 2001 और फिर 2002 में आरटीआई एक्ट जब आया तो इसके अंदर इसको मेंशन करा गया, उसके रिलेटेड ये कर दिया। तो सर्व शिक्षा अभियान का जो डेट है कहीं 2000 देता है, 2001, 2002, ये तीनों डेट आते रहता है। तो इसमें थोड़ा सा कंट्रोवर्सी है। तो सर्व शिक्षा अभियान जब आएगा तो आप थोड़ा सा वहाँ पे ध्यान रखिएगा कि सर्व शिक्षा अभियान जब आ रहा है तो इसमें आंसर जो था 2001 लगाया हुआ है, तो 2001 में भी ये 2000, 2002, 2001 में यह स्टार्ट हुआ था और 2002 में फिर ये आरटी एक्ट के अंदर भी इसको लेके वहाँ से भी अप्लाई किया गया था। तो इसका आंसर ऑप्शन में देखिएगा, ऑप्शन में अगर आपके पास कोई एक रहेगा तब तो अच्छा है, और फिर दोनों में आ जाए तो फिर वही आप रिस्क लीजिएगा कि 2001 2002 बोर्ड किसको मानता है, तो आप उस परिप्रेक्ष्य में आंसर देख के लगाइएगा सर्व शिक्षा अभियान। जब गूगल सर्च कीजिएगा तो अच्छा रुकिए, हमारे पास एक गूगल का डेटा भी है, हमको अभी याद आया तो हम वो आप लोग को देखिए ये सर्व शिक्षा अभियान से रिलेटेड है। तो कह रहा है कि ये स्टार्टेड इन 2002 यहाँ पे दे रहा है सर्व शिक्षा अभियान। कुछ हम लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट इसलिए ले लिए थे कि पढ़ाते वक्त ये यूज हो, ताकि इसमें कन्फ्यूज़न ना रहे आप लोगों को। तो ये सर्व शिक्षा अभियान जो है देखिए 2002 में कह रहा है it started in 2002 has been operated since 2002 2001 से ये ऑपरेटेड था, ठीक है। स्टार्टेड क्या 2002 में इसका ऑफिशियल दे रहा है। तो आप इसमें आंसर वहाँ के हिसाब से आप देख लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो ये हमारा था। तो सर्व शिक्षा अभियान के बारे में ये थोड़ा सा कंट्रोवर्सी जो होता है हम आप लोगों के लिए बता दिए। अब देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन आप, आप और याद कर लीजिए, हम हमारे हिसाब से जो एग्जाम में आ सकता है कि ये जो मिड डे मील था, मिड डे मील प्रोग्राम अभी हम लोग बात करें 1995 में आया था, है ना। और एक था सर्व शिक्षा अभियान। ये सर्व शिक्षा अभियान हम लोग बात करें 2002, 2002, ये 2001, 2 ये सब में। अब ये सबको एक साथ कंबाइंड करके एक प्रोग्राम है, ठीक है, उसका नाम है स्कूल एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन शगुन। तो आपसे पूछ सकता है जो शगुन प्रोग्राम है, ठीक है, वो क्या है। तो शगुन प्रोग्राम जो है समग्र शिक्षा अभियान है, यानी कि जो इसमें बाइफर्केट जो पहले किया जाता है एलिमेंट्री एजुकेशन में, सेकेंडरी एजुकेशन में और सीनियर सेकेंडरी एजुकेशन में, ये सबको अब मिलाकर हम लोग समग्र शिक्षा अभियान चलाते हैं, यानी कि इसमें सबको एक साथ सब पे ध्यान दिया जाता है। तो ये दोनों को अब किसके अंदर कर दिया गया, स्कूल एजुकेशन जो शगुन, शगुन या समग्र शिक्षा अभियान। तो समग्र शिक्षा अभियान या शगुन के बारे में बात करेगा तो आप समझ जाइएगा कि कंबाइंड रूप से ये मिड डे मील और सर्व शिक्षा अभियान के बारे में बात कर रहा है। नेक्स्ट मैंने ज्ञानपीठ पुरस्कार किससे संबंधित है, तो साहित्य से संबंधित है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में जब आया है तो हम आपको करेंट में भी बता देते हैं कि फिफ्टी फिफ्थ जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है जो 2020 में दिया गया है, 2019 वाला, तो फिफ्टी फिफ्थ जो दिया गया है उनका नाम है, ठीक है, अकीतम अचुत्ते अकीतम, आप याद रखिए बस, ठीक है। बाकी नाम इनका तो बहुत बड़ा था, हमको भी याद नहीं है। अकीक अकीतम ये मलयालम, ठीक है, मलयालम भाषा के कवि हैं अकीतम, और नपु नपुत्री ऐसे करके कुछ है, तो लेकिन अकीतम आप याद रखें, अकीतम से आप पकड़ लीजिएगा। तो ये 2020 में इनको दिया गया था। और फिफ्टी फोर्थ तो आप लोगों को पता होगा 2019 में जो 18 वाला एक साल आगे वाला आगे दिया जाता है, तो 2019 में फिफ्टी फोर्थ जो है अमिताभ घोष को दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है, है ना, ये बात आपको याद रखनी है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से दो याद रखिएगा क्वेश्चन आप। इसके बाद कह रहा है राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। अब इसमें देखिए राष्ट्रीय है नेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे और इंटरनेशनल गर्ल्स चाइल्ड जो है, इंटरनेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे, ये भी आपको याद रखना है साथ साथ। तो इंटरनेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे जो मनाया जाता है वो एलेवेंथ अक्टूबर को मनाया जाता है। दो का कब हो गया, अगर राष्ट्रीय बालिका चाइल्ड डे पूछेगा तो 24 जनवरी, अगर इंटरनेशनल पूछेगा तो इलेवेंथ अक्टूबर। और एक और आप याद रखिए 8 मार्च तो आप लोगों को पता ही होगा।
ठीक है, राष्ट्रीय महिला दिवस या अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है आपको याद रखना है। तो ये तीन डेटा यहाँ पे एक दूसरे से कंफ्यूजिंग है, तो 8 मार्च आपको याद रखना है इंटरनेशनल वुमेंस डे, और यहाँ पे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों अलग अलग है। राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी और international girls child day eleventh October. Next one है शांता कुमार समिति किससे रिलेटेड है, तो ये जो है एफ सी आई से रिलेटेड है, तो इसको छोड़ ही दीजिए, ठीक है, इसको हमको उस समय भी डाउट हो रहा था तो इसको हम हटा ही देते हैं। नेक्स्ट वन जो है हमारा question, at the close of the play, at the close of the play जो है उसके लेखक कौन है, तो रिकी पॉन्टिंग है। At the close of the day के लेखक कौन है, रिकी पॉन्टिंग है। तो ये आप नेक्स्ट वन है जो हमारे पास क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से सबसे बड़ी, विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी जो कौन है, तो मैक्सिको की खाड़ी है। जहाँ पे डिस्कशन का ज़रूरत होगा हम डिस्कशन करेंगे। The independ the the Indian independence of war 1987 किसने लिखा, तो बी डी सावरकर ने लिखा। प्रत्येक वर्ष योग दिवस इक्कीस जून को मनाया जाता है, तो ये भी क्वेश्चन आप लोगों को पता होगा। विध हाँ, ये आपको याद रखने वाला चीज़ है कि विद्यांजलि योजना किसने शुरुआत करी थी, तो देखिए विद्यांजलि योजना 2016 में शुरुआत किया गया था, है ना, और ये किसके अंतर्गत आता है, तो M H R D ministry के अंदर आता है। तो ये एजुकेशन डिपार्टमेंट से रिलेटेड है, तो इसके बारे में आपको क्या करना है, याद रखना है। विद्यांजलि योजना किसने शुरू करी थी, तो M H R D ministry ने शुरू की थी 2016 में। नेक्स्ट वन है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू कब हुआ, तो ये तो हम अभी बात करिए, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, लागू कब हुआ गया, कब उसको पेश किया गया, ये है। तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन का मूल रूप क्या है, तो उपनि उद्धृत है। मूल रूप कहाँ उद्धृत है, मतलब कहाँ लिखा गया है, तो उपनिषद में लिखा गया है। नेक्स्ट वन है दोस्तों कि राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान है ना, R M R M S A, ठीक है, कब लागू किया गया, तो आर एम एस ए जो लागू किया गया वो 2000 मार्च 2009 में लागू किया गया, आप ध्यान रखना है। अब ये जब आ गया है एग्जाम में तो इसका फुल फॉर्म आप याद रख लीजिए, आर फोर राष्ट्रीय, यहाँ दिया हुआ है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, इसको इंग्लिश में भी ऐसे ही बोलते हैं और हिंदी में भी ऐसे ही बोलते हैं, ये दोनों आप याद रखिए कि राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान जो है वो 2009 में लागू किया गया था। नेक्स्ट है कि स्वयं प्रभा चैनल जो है मानव संसाधन विकास किस वर्ष प्रारंभ किया था, दो हज़ार चौवन में किया था। नेक्स्ट वन ये आंसर किया है किसी और चीज़ का, तो आज ये हमारा नेक्स्ट वन क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन ये नेक्स्ट वन मतलब कि पेपर का, ये इग्नू का ही है बेसिकली। कह रहा है कि और दो तीन बोर्ड का और, और है, तो सारे से हम कंबाइन करके इस तरह का क्वेश्चन जो कलेक्ट करके ला रहे हैं, तो ढूंढने में थोड़ा टाइम लग जाता है, तो इसलिए लेक्चर थोड़ा लेट हो जाता है। तो हम कोशिश करेंगे तीन चार लेक्चर ऐसा लेके आ जाए, मैक्सिमम पाँच ही लेक्चर लेके आएंगे, उससे ज़्यादा हम नहीं ले पाए लेके आ पाएंगे। तो पाँच लेक्चर का आप उम्मीद रखिए कि तीन लेक्चर और आएगा जिसमें सारा इस तरह का क्वेश्चन कवर हो जाएगा। तो नेक्स्ट वन है कि U N E P I is mainly connected with, तो U N E P I का फुल फॉर्म आप जान लीजिए तो अपने आप आपका आंसर निकल जाएगा। तो एन यू एन नहीं, सॉरी एन है सिर्फ, N I E P A, तो इसका जो फुल फॉर्म है national national institute of Education, educational planning, planning and administration. Hindi में इसका हमको हिंदी में मिला नहीं तो इसलिए आपको याद रखना है। देखिए ये क्या है, प्लानिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन, तो इसका जो ऑप्शन नंबर थ्री सही था कि इसका काम क्या है, तो मुख्य ये एजुकेशन के लिए प्लानिंग करता है और एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाए इसके बारे में क्या करता है वो देखता है। तो ये एन आई ई पी ए का था और ये किसके अंडर है, तो M H R D ministry के अंदर है। ये किसके अंदर है, तो M H R D ministry के अंदर है, ये आप याद रखिएगा। भारत में तैरते हुए लोकतल, लोकटक यानी कि लिखा हुआ, लोकटक नामक प्राथमिक विद्यालय का उद्घाटन, लोकटक है ना, कहाँ हुआ, तो लोकटक झील कहाँ, मणिपुर में है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मणिपुर की पहला प्राथमिक तैरता हुआ विद्यालय कहाँ पे है, लोकटक में है। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है जो कि आ सकता है। नेक्स्ट में U N C R P D किससे रिलेटेड है, तो U N R C P D जो रिलेटेड है वो रिलेटेड है आ, स्कूल, ठीक है। तो यू इसका पहले फुल फॉर्म आप समझ लीजिए कि ये एलिमेंट्री एजुकेशन से रिलेटेड है या किससे रिलेटेड है। आप फुल फॉर्म फिर से समझिएगा तो आंसर आपको पता चल जाएगा। तो हम बता देते हैं आपको, तो यू से यूनाइटेड नेशन, यूएन का मतलब यूनाइटेड नेशन हो गया, सी का मतलब कन्वेंशन हो गया, ऑन द राइट ऑफ है ना पर्सन डिसेबिलिटी, यानी कि जो पर्सन विथ डिसेबिलिटी है, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन राइट, ठीक है, United Nation convention right for person with disability, PD का मतलब पर्सन विथ डिसेबिलिटी से रिलेटेड है, पीडी का मतलब पर्सन विथ डिसेबिलिटी से रिलेटेड है। तो ये किसके शिक्षा में ध्यान देगा, तो विशिष्ट आवश्यकता वाले क्षेत्र जो बा-, बालक हैं उनको ये ध्यान देता है। ये आ, आपको ऑप्शन से पता चल जाएगा इसका फुल फॉर्म पता रहने से। नेक्स्ट वन है अटल टिंकरिंग है, तो ये पता है स्कूल के लिए है, स्कूल में नवाचार के लिए अटल टिंकरिंग लैब क्या करा गया है, लाया गया है। नेक्स्ट वन है पहला रेल यूनिवर्सिटी तो बड़ोदरा में खुला था, इसमें भी बहुत ज़्यादा डिस्कशन का ज़रूरत नहीं है। समग्र शिक्षा योजना 2018 किससे संबंधित है, तो समग्र शिक्षा योजना जो अभी हम पूरे बात करें, याद है ना आपका, जिसमें सबको मिलाकर समग्र शिक्षा सगुन और समग्र पे हम लोग बात करें तो देखिए वो क्वेश्चन यहाँ पे आ गया, ठीक है। अभी हम लोग ऊपर में बात कर रहे थे तो इंक्लूसिव समावेशी शिक्षा से, यानी कि सबको मिलाकर अब हम लोग समावेशी शिक्षा के बारे में क्या करते हैं, बात करते हैं। नेक्स्ट वन है एम यू एस के मस्क स्टैंड फॉर, तो मस्क स्टैंड फॉर माध्यमिक एंड उच्चतर कोष। तो देखिए कहाँ पे लिखा हुआ है माध्यमिक एंड उच्चतर शिक्षा कोष, तो माध्यमिक एंड उच्चतर शिक्षा कोष ये है। ये क्या है, गवर्नमेंट एक प्रकार का टैक्स लगाती है, उसी का ये फुल फॉर्म है कि माध्यमिक एंड उच्चतर शिक्षा कोष, माध्यमिक, ये माध्यम, माध्यम यहाँ लिखा हुआ है, माध्यम नहीं माध्यमिक आपको याद रखना है, माध्यमिक एंड उच्चतर शिक्षा कोष। तो इसका आंसर नंबर दो था कि मस्क का जो फुल फॉर्म है माध्यमिक एंड उच्चतर शिक्षा कोष, तो इसका जो था दो नंबर था। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी एक फुल ही फॉर्म टाइप का है कि L E A P stand for, L E A P किसके लिए होता है? तो L E A P stand for leadership and for leadership for academic programme, है ना, लीडरशिप फॉर एकेडमिक प्रोग्राम इसका आंसर था एल ई ए पी। तो ये सारा क्वेश्चन इग्नू से हम लेके आ रहे हैं, तो चार पांच क्वेश्चन और लेके आएंगे। बिहार में जितना भी एंट्रेंस एग्जाम होता है सबसे इस तरह का क्वेश्चन हम कलेक्ट कर ले रहे हैं जो आपको जानना चाहिए, है ना, जो आपको कहीं पढ़ने पे नहीं मिल रहा होगा, सिर्फ वो क्वेश्चंस बैंक में ही मिल रहा है, थोड़ा लिख से हट के क्वेश्चन जो सब आया है वही मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ। बाकी आप अकबर, बीरबल, बाबर ये सब के बारे में ऑलरेडी जानते ही होंगे। तो ये हमारा लेक्चर का लास्ट ये था। तो हम लोग लगभग चालीस क्वेश्चन इसमें किए हैं। फिर हम लोग मॉर्निंग में आप चालीस क्वेश्चन इसी तरह का एक लेक्चर आपको मिलेगा। तो आप इसमें लगभग हमारे से पाँच लेक्चर का उम्मीद कर सकते हैं, पाँच लेक्चर से ज़्यादा हम लेके नहीं आ पाएंगे। तो पाँच लेक्चर में आप मैक्सिमम जो क्वेश्चन जो था कि जो लिख से हट के आ रहा होगा, जैसे कि जितना आप जानते होंगे वो सब तो आप जानते ही होंगे पहले से, लेकिन जो अभी हम आप, आपको जितना क्वेश्चन बताए होंगे उसमें फिफ्टी परसेंट हम उम्मीद करते हैं कि नया ही क्वेश्चन होगा अगर आप इग्नू क्वेश्चन बैंक फॉलो नहीं कर रहे होंगे तो, या फिर और यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन बैंक फॉलो नहीं कर रहे होंगे तो। इतना एग्जाम में आप क्वेश्चन जान के जाइए। हम आप जीएस से भी लगभग हम जितना बताएंगे उसमें से आप पाँच छः या सात क्वेश्चंस ये उम्मीद कर सकते हैं, दस क्वेश्चंस भी मान के चलिए कि दस क्वेश्चंस आप यहाँ से उम्मीद कर सकते हैं। और बाकी जो आपका साइंस वगैरह का आएगा वो प्रिपरेशन आपको खुद से करना पड़ेगा, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है और हम उतना ज़्यादा क्वेश्चंस आपको करवा नहीं सकते हैं। तो अगर आप उस तरह का कुछ डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, और बाकी आप पढ़ाई पे के साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन्स पे ध्यान दें, ठीक है। ओके दोस्तों, बाय बाय।